Hey guys, welcome back to my channel. Video start करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ड्रामा के स्टार्ट में हम हमारी हीरोइन को देखते हैं जिसका नाम निंगशी है, जो कि एक मिस्टीरियस पर्सन से मैसेज पर बात कर रही होती है। वो निंगशी से कहता है कि तुम्हारे साथ छः साल पहले जो कुछ भी हुआ था क्या तुम भूल गई हो? क्या तुम नहीं चाहती कि तुम वापस जाकर अपनी सारी चीज़ें हासिल करो जो तुम्हारी होनी चाहिए? फिर निंगशी पुरानी बातें याद करने लगती है और हमें छः साल पहले फ्लैशबैक दिखाते हैं। निंगशी और उसके हस्बैंड सीचन की शादी बहुत अच्छे से चल रही होती है और उन दोनों का एक प्यारा सा बेटा भी होता है। और आज उसके हस्बैंड सीचन की बर्थडे पार्टी होती है, जहाँ पर निंगसी उसे सरप्राइज़ देने वाली थी कि वो फिर से प्रेग्नेंट है। तभी अचानक पार्टी के बीच निंगसी के ग्रैंडपा सीढ़ियों से गिर जाते हैं, जिससे कि उनकी मौत हो जाती है। जिसके बाद सीचन की मॉम निंगशी और एक आदमी का वीडियो सीचन को दिखाती है और कहती है कि देखो तुम्हारी वाइफ कैसी है। निंगशी कहती है कि ये मैं नहीं हूँ, लेकिन उस वीडियो को देखने के बाद सीचन को उसकी बातों पर विश्वास नहीं होता। फिर सीचन की मॉम निंगसी को घर से निकाल देती है और उसे उसका बच्चा भी छीन लेते हैं। फिर प्रेजेंट में हम देखते हैं कि निंगसी उस मिस्टीरियस पर्सन को मैसेज करती है कि तुम सही कह रहे हो, मुझे अपनी चीज़ें हासिल करने के लिए वापस जाना चाहिए। जिसके बाद निंगशी अब्रोड से वापस आ जाती है। नेक्स्ट सीन में हम हमारी कहानी के हीरो यानी कि निंगशी के हस्बैंड को देखते हैं, जो कि एक फैशन डिज़ाइनिंग कंपनी का सीईओ है। और हम देखते हैं कि उसकी कंपनी की हालत बहुत ही ख़राब चल रही है और मीटिंग में सभी डिस्कस कर रहे होते हैं कि हमें डिज़ाइन डायरेक्टर को जॉब से निकाल देना चाहिए, वो बिल्कुल भी अच्छे डिज़ाइंस नहीं बना रही है, जिसकी वजह से हमें इतना लॉस झेलना पड़ रहा है। और इन लोगों को तलाश होती है एक बहुत ही अच्छी डिज़ाइनर की और इन्हें जिस तरह की डिज़ाइनर चाहिए होती है वो सारी क्वालिटीज़ निंगसी में होती है, क्योंकि निंगसी इन छः सालों में बहुत ही अच्छी फैशन डिज़ाइनर बन चुकी थी। जिसके बाद निंगसी सीचन के घर पर आ जाती है, जहाँ पर सीचन की मॉम की बर्थडे पार्टी चल रही होती है। तभी वो निंगसी को देखकर बहुत गुस्सा करने लगती है और कहती है कि तुम यहाँ पर क्यों आई हो। निंगसी उन्हें बर्थडे विश करते हुए कहती है कि हम लोग इतने टाइम बाद मिले हैं। जिसके बाद निंगसी की नज़र उसके बेटे पर पड़ती है, उसे देखकर वो बहुत ही इमोशनल हो जाती है। लेकिन सीचन की मॉम उसके बेटे को वहाँ से भिजवा देती है। निंगशी की स्टेप सिस्टर उससे कहती है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई वापस आने की, क्या तुम भूल गई हो कि तुमने छः साल पहले क्या हरकत की थी। और फ्लैशबैक में हम देखते हैं कि उसकी स्टेप सिस्टर ने ही सीचन की मॉम को वो वीडियो दिखाया था ताकि वो निंगशी को घर से बाहर निकाल दे। और सीचन की मॉम अभी भी निंगशी पर गुस्सा कर रही होती है और कहती है कि आखिर तुम अब्रोड में मर क्यों नहीं गई, यहाँ पर वापस क्यों आ गई हो। निंगशी कहती है कि आपकी ये विश कभी पूरी नहीं होगी, मैं यहाँ पर वो सब लेने आई हूँ जो कुछ मेरा है। ये बोलकर वो कुछ पेपर्स यहाँ पर फेंक कर चली जाती हैं। यहाँ पर सभी लोग वो पेपर उठाकर पढ़ने लग जाते हैं और सभी को पता चल जाता है कि सीचन के दो ट्विन बच्चे भी हैं। ये पढ़कर तो सीचन की मॉम और उसकी स्टेप सिस्टर जिसका नाम जियाई है, वो दोनों भी बहुत शॉक्ड होते हैं। जिसके बाद हम सीचन को देखते हैं जो कि निंगशी से मिलता है और बहुत खुश होता है और कहता है कि तुम वापस आ गई। निंगशी उससे कहती है कि अब तुम्हें क्या हुआ, अब तुम्हें मुझ पर शक नहीं है। सीचन कहता है कि मैंने उस वीडियो को चेक कराया था और मुझे पता चल गया है कि वो वीडियो फेक थी, मैंने छः साल पहले तुम्हारे साथ सही नहीं किया था, उसके लिए मुझे माफ़ कर दो। इस पर निंगशी कहती है कि तुम्हें नहीं लगता कि सॉरी बोलने में बहुत लेट हो चुका है। सीचन कहता है कि मैं जानता हूँ कि मेरी वजह से तुमने और बच्चों ने बहुत सफ़र किया है, लेकिन प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो और घर वापस आ जाओ।
निंगशी कहती है कि हम दोनों का डिवोर्स हो चुका है और मैं यहाँ पर वो सब लेने आई हूँ जो कि मेरा है। तभी यहाँ पर उन दोनों का बेटा आ जाता है जिसका नाम कुन है। निंगशी उसे देखकर बहुत खुश होती है और याद करती है कि कैसे उसे उसके बेटे से अलग कर दिया गया था। जब निंगशी उसे हग करती है तो वो पूछता है कि आप कौन हो। निंगशी उसे बताती है कि मैं तुम्हारी मॉम हूँ, लेकिन कुन को यकीन नहीं होता तो सिचन उसे कहता है कि हाँ ये तुम्हारी मॉम है और पता है तुम्हारे भाई बहन भी है। फिर सिचन निंगशी से कहता है कि तुम भी कंपनी की शेयर होल्डर हो, ग्रैंडपा के सारे शेयर्स तुम्हारे ही हैं और क्योंकि तुम अब डिज़ाइनर बन चुकी हो तो मैं तुम्हें ये कंपनी संभालने के लिए दे रहा हूँ। जिस पर वो कहती है कि इस सब की कोई ज़रूरत नहीं है, मुझे सिर्फ मेरे ग्रैंडपा की टेक्निक चाहिए। सिचन कहता है कि हाँ वो मैं तुम्हें दे दूँगा, पर क्या तुम सच में कंपनी को बैंकरप्ट होते हुए देख पाओगी? देखो अभी तुम अब्रोड से आई हो और तुम्हें बच्चों के एजुकेशन के बारे में भी सोचना चाहिए। तुम मेरे साथ घर चलो, मैं बच्चों का बेस्ट स्कूल में एडमिशन करवा दूंगा। जिस बात पर निंगशी मान जाती है और कहती है कि लेकिन याद रखना कि मैं सिर्फ अपने बच्चों के लिए वापस आ रही हूँ। नेक्स्ट सीन में निंगशी कंपनी पहुँचती है जहाँ पर जय दरवाज़ा बंद कर देती है और उसे अंदर नहीं आने देती। गार्ड्स निंगशी से कहते हैं कि उसे पीछे वाले डोर से जाना पड़ेगा। जय निंगशी को देखकर सोच रही होती है कि छः साल पहले मैंने ही इसे घर से निकलवाया था और अब भी मैं ही इसे निकलवाऊंगी और सीचन सिर्फ मेरा होगा। जिसके बाद निंगशी कंपनी में आ जाती है और वहाँ पर उसे देखकर सभी लोग बातें करने लगते हैं कि ये सीचन की एक्स वाइफ है। वो अपनी चेयर पर जाकर बैठ जाती है और उस मिस्टीरियस पर्सन को मैसेज करती है और उसे बताती है कि मैं सक्सेसफुली कंपनी में काम करने आ गई हूँ, तो अब तुम अपना प्रॉमिस पूरा करो। वो निंगशी से कहता है कि कॉन्ग्रेचुलेशन, तुमने अपना फर्स्ट स्टेप पार कर लिया और वो उसे एक डॉक्यूमेंट सेंड करता है और कहता है कि इसे अच्छे से देखना। जब निंगशी उसे पढ़ती है तो उसे पता चलता है कि उसके ग्रैंडपा की बॉडी में हैवी मेटल मिला था। निंगशी सोचती है कि इसका मतलब कि मेरी ग्रैंडपा की मौत एक्सीडेंट नहीं थी बल्कि उन्हें किसी ने मारा था। फिर निंगशी उस मिस्टीरियस पर्सन जिसका नाम मिस्टर टी है उसे मैसेज करती है और उसे पूछती है कि तुम्हें ये रिपोर्ट कहाँ से मिली, तुम मुझे क्या बताना चाहते हो। तो मिस्टर टी उसे मैसेज करता है कि आगे की चीज़ तुम ही इन्वेस्टिगेट करो। जब वो कंपनी से बाहर आती है तो बाहर सीचन उसका वेट कर रहा होता है और उसे कहता है कि चलो मैं तुम्हारे साथ जाके बच्चों को ले आता हूँ। तो निंगशी उसे कहती है कि तुम रहने दो, वैसे भी मेरे बच्चे तुम्हें जानते नहीं हैं। फिर निंगशी अपनी कार में बैठकर वहाँ से चली जाती है और अपने दोनों ट्विन बच्चों को लेकर घर पर आ जाती है। सीचन की मॉम उन दोनों बच्चों को देखकर बहुत खुश होती है और निंगशी बच्चों को अपनी ग्रैंड माँ को हेलो करने के लिए कहती है। फिर ग्रैंड माँ कुन और दोनों ट्विंस को आपस में मिलवाती है और कहती है कि तुम सभी भाई बहन हो। फिर सीचन बच्चों से कहता है कि तुम सभी रूम में जाओ, तुम्हारे लिए वहाँ पर गिफ्ट है। फिर सीचन की मॉम निंगशी से कहती है कि बच्चों की वजह से तुम इस घर में रह सकती हो और ये बोलकर वो वहाँ से चली जाती है और सीचन निंगशी को ही देख रहा होता है। जिसके बाद रात को निंगशी चुपके से सीचन के रूम में जाती है क्योंकि उसने छः साल पहले ग्रैंडपा की मेडिकल रिपोर्ट उसके लॉकर में रखी थी और वो लॉकर इजीली खुल जाता है। निंगशी सोचती है कि सीचन ने पासवर्ड चेंज नहीं किया। तभी निंगशी को उस लॉकर में कुछ फ़ोटोज़ मिलते हैं जो कि उसके ट्विन बेबीज़ के फ़ोटोज़ थे। ये देखकर वो शॉक्ड होती है और सोचती है कि आखिर ये फ़ोटो सीचन के पास कैसे आए, क्या वो इन छः सालों में हमेशा मेरे साथ था। इधर जय लिन नाम के एक आदमी से बात कर रही होती है और उससे कहती है कि इन छः सालों में भी सीचन निंगशी को भूल नहीं पाया है। लिन उससे कहता है कि तुम फिक्र मत करो, जैसे हमने छः साल पहले उसे निकलवाया था वैसे अब भी कुछ ना कुछ करके उसे निकलवा देंगे।
इधर निंगशी हॉस्पिटल जाती है और डॉक्टर से अपने ग्रैंडपा की रिपोर्ट के बारे में पूछती है। डॉक्टर उसे बताते हैं कि अगर ग्रैंडपा की रिपोर्ट में सच में उनके पेट में हेवी मेटल मिला था, इसका मतलब ये है कि उन्हें किसी ने पॉइजन दिया था, जिसकी वजह से उनका लीवर और किडनी ख़राब हो गया। और फिर निंगशी सोचने लग जाती है कि आखिर उसके ग्रैंडपा को किसने पॉइजन दिया होगा। इधर सीचन को उसकी सेक्रेटरी आकर बता देती है कि निंगशी ऑफिस में नहीं है और वो हॉस्पिटल गई हुई है। तो सीचन उससे मिलने के लिए हॉस्पिटल के लिए निकल जाता है। इधर निंगशी जैसे ही हॉस्पिटल से निकलती है तभी कुछ गुंडे आकर उससे उसकी मेडिकल रिपोर्ट छीन लेते हैं। निंगशी गिरने वाली होती है तभी सीचन आकर उसे बचा लेता है। निंगशी कहती है कि उन लोगों ने मेरा बैग चुरा लिया है। तभी सीचन देखता है कि वो लोग वापस आकर निंगशी को मारने वाले होते हैं, तो सीचन निंगशी को बचा लेता है, लेकिन उसे चोट लग जाती है। फिर घर आने के बाद निंगशी उसकी पट्टी कर रही होती है और वो बस उसे ही देखे जा रहा होता है। निंगशी उसे अपनी हेल्प करने के लिए थैंक यू कहती है। सीचन उसे फिर से पुरानी बातों के लिए सॉरी कहता है, तो निंगशी कहती है कि वो सब पुरानी बातें हैं और वैसे भी तुमने आज मेरी जान बचाई है तो हिसाब बराबर हो गया है। फिर निंगशी ये सोचकर अपसेट हो रही होती है कि उन लोगों ने जो बैग चुराया था उसमें ग्रैंडपा की मेडिकल रिपोर्ट थी, जिसके बाद सीचन की मॉम उसके हाथ में चोट देख लेती है और उन्हें लग रहा होता है कि ये सब निंगशी के बेड लक की वजह से हुआ है। सीचन अपनी मॉम से कहता है कि इससे निंगशी का कोई लेना देना नहीं है, ये चोट मुझे खुद से लगी है। इधर जाई लिन के पास जाती है और उसे कहती है कि मैंने तुम्हें सिर्फ फाइल लाने के लिए कहा था, सीचन को चोट पहुंचाने के लिए नहीं। अगली बार से मेरे कहे बिना कुछ मत करना और अब से तुम निंगशी के ऊपर नज़र रखना। ये बोलकर जाई उससे मेडिकल रिपोर्ट लेकर वहाँ से चली जाती है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि सीचन के हाथ में चोट लगने की वजह से निंगशी उसके काम में उसकी हेल्प कर रही होती है और सीचन तो बस निंगशी को देखे जा रहा होता है और उसके साथ उसे बड़ा ही अच्छा लग रहा होता है और वो जानबूझकर एक्टिंग करता है कि वो खाना भी नहीं खा पा रहा है, इसलिए निंगशी फिर उसे अपने हाथों से खिलाती है। नेक्स्ट सीन में निंगशी सभी डिज़ाइनर को चिल्ला रही होती है कि उनका डिज़ाइन बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। डिज़ाइन किए हुए कपड़ों में से वो दो तीन कपड़ों को बताती है कि ये तो बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। तभी यहाँ पर वो डिज़ाइन डायरेक्टर आ जाती है और कहती है कि ये कपड़े मैंने डिज़ाइन किए हैं, बताओ इनमें क्या खराबी है। निंगशी उसे मिस्टेक बताती है, फिर भी वो उसे चिल्लाने लगती है और कहती है कि तुम होती कौन हो मेरी डिज़ाइंस में मिस्टेक निकालने वाली। तभी वहाँ पर जियाई भी आ जाती है और वो भी उस लड़की की साइड लेने लग जाती है। फिर वो लड़की कहती है कि मैं अभी जाकर बॉस से बात करती हूँ, देखना वो मेरी ही साइड लेंगे। जिसके बाद वो सीचन के ऑफिस में जाकर निंगशी की कंप्लेन करती है और कहती है कि मैं इतने सालों से इस कंपनी में काम कर रही हूँ और निंगशी कह रही है कि मेरे डिज़ाइंस अच्छे नहीं हैं और वो मुझे निकालना चाहती है। तभी वहाँ पर निंगशी पहुँच जाती है। जय सीचन को भड़का रही होती है कि देखो निंगशी अभी अभी काम करने आई है और हमारी डिज़ाइन डायरेक्टर को निकालना चाहती है। फिर निंगशी उस लड़की से कहती है कि तुम्हें क्या लग रहा है, इस कंपनी की लीगल ओनर मैं हूँ और मिस्टर सीचन के पास राइट नहीं है मुझे रोकने का, मैं जिसको चाहूँ उसे काम से निकाल सकती हूँ। सीचन निंगशी से कहता है कि तुम बिल्कुल सही कह रही हो। जिसके बाद वो जियाई से कहता है कि इस लड़की को इसकी सारी सैलरी दे दो और उसे जॉब से निकाल दो। फिर जियाई गुस्से से उस लड़की को वहाँ से लेकर चली जाती है। जिसके बाद सीचन निंगशी से कहता है कि तुमने बहुत अच्छा काम किया है, इसके डिज़ाइंस वाकई में ख़राब होते हैं, लेकिन ये हमारी कंपनी की पुरानी एम्प्लॉई है इसलिए मैं उसे नहीं निकाल पा रहा था। तुमने मेरा काम आसान कर दिया और खुद ही उसे जॉब से निकाल दिया। और कहता है कि जल्दी ही मेरा एक इवेंट आने वाला है, तो क्यों ना तुम मेरे लिए एक सूट तैयार कर दो। ये बोलकर वो उसे मेजर टेप पकड़ाता है। फिर निंगशी उसे मेज़र करने लग जाती है।
और सीचन पुरानी मेमोरीज याद करने लग जाता है। निंगशी सीचन से कहती है कि तुम्हें खुद मॉडल बनने की कोई ज़रूरत नहीं थी, हमारी कंपनी में वैसे भी बहुत मॉडल हैं। सीचन उसके क्लोज आकर कहता है कि लेकिन मुझे तुम्हारे बनाए हुए कपड़े सबसे पहले पहनना है। फिर निंगशी भी उसे देखते हुए पुरानी मेमोरीज याद करती है और फिर उसे दूर करते हुए वहाँ से चली जाती है। फिर निंगशी अपने ग्रैंडफा की फ़ोटो को देखकर कह रही होती है कि मैं आपके मर्डरर को जल्दी ढूंढूंगी। इधर जियाई सीचन की मॉम के पैरेट को जहर देकर मार देती है और फिर उनको जाकर भड़काने लगती है कि देखो निंगशी के बैड लक की वजह से क्या क्या हो रहा है। उसकी मॉम कहती है कि हमें जल्द ही निंगशी को घर से निकालना होगा, नहीं तो पता नहीं उसकी वजह से घर में कितने बैड लक आ जाएंगे। जियाई कहती है कि लेकिन सीचेन तो उसे बहुत सपोर्ट करने लगा है, वो उसे नहीं निकालने देगा। सीचेन की मॉम कहती है कि तुम उसकी फ़िक्र मत करो, आज सीचेन का बर्थडे है, बस तुम अच्छे से रेडी हो जाओ। ये सुनकर जियाई खुश हो जाती है कि उसका प्लान काम कर रहा है। नेक्स्ट सीन में निंगसी अपने ऑफिस में बैठकर काम कर रही होती है, तभी उसके पास एक एम्प्लॉय आती है और उसे कहती है कि मिस्टर सीचेन ने आपको इवेंट में जाने के लिए कहा है, क्योंकि उस इवेंट में बहुत सारे इन्वेस्टर भी आएंगे। तो निंगसी उसे कहते हैं कि ठीक है। जिसके बाद वो इवेंट में जाने के लिए तैयार होती है और अपने लिए ड्रेस चूज़ करने लगती है। तभी यहाँ पर सीचन आकर उससे कहता है कि तुम ये वाली ड्रेस पहनो, ये तुम पर बहुत अच्छी लगेगी। तो निंगसी कहती है कि हाँ, ये ड्रेस मैंने ही डिज़ाइन की है तो मैं यही पहनूंगी, और वो सीचन को बाहर जाने के लिए कहती है। फिर वो रेडी होकर नीचे आती है तो देखती है कि जियाई भी आ रही है और सीचन भी नीचे ही बैठा हुआ है। वो सीचन से पूछती है कि तुम अभी तक इवेंट के लिए गए नहीं। सीचन कहता है कि अभी बहुत टाइम है, चलो मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ। तो निंगसी जियाई को दिखाने के लिए जानबूझकर सीचन के क्लोज आती है और उसे कहती है कि इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। सीचन उससे कहता है कि आज मेरा बर्थडे है और मैं चाहता हूँ कि तुम मेरा बर्थडे मेरे साथ सेलिब्रेट करो। तो निंगसी उसे कहती है कि सॉरी, आज मैं बहुत बिज़ी हूँ, और ये बोलते हुए वो जियाई को देखते हुए वहाँ से चली जाती है। फिर जियाई सीचन से कहती है कि तुम और मेरी बहन छः साल से अलग है, लेकिन देखो वो छः साल में कितनी बदल गई है और मुझे हमेशा कंपनी में एम्बेरस करती रहती है। सीचन उसकी बातों को इग्नोर करता है और उसे कहता है कि क्या तुम्हें और भी कुछ कहना है। नेक्स्ट सीन में निंगसी इवेंट के बाद घर पर आ जाती है और सीचन पहले से ही बैठकर उसका वेट कर रहा होता है और उसके आते ही उसे कहता है कि चलो अब मेरे साथ बैठकर मेरा बर्थडे सेलिब्रेट करो, और वह उसे बिठाकर कहता है कि तुम्हारी फेवरेट डिश बनी है, चलो टेस्ट करके बताओ। तो निंगसी कहती है कि बर्थडे तुम्हारा है, मेरा नहीं, और ये बोलकर वो जाने लगती है। तो सीचन उसे रोकते हुए कहता है कि ये मेरी बर्थडे विश है कि तुम मेरे साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करो। तो निंगसी उसकी बात मान जाती है और वहीं पर बैठ जाती है। तभी सीचन की मॉम तीनों बच्चों को बाहर से घुमाकर लाई होती है और वो निंगसी को सीचन के साथ देखकर बहुत ही गुस्सा हो जाती है और वो निंगसी से कहती है कि बाहर आओ, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। और बाहर आकर वो निंगसी को चेक देने लगती है और कहती है कि यहाँ से चली जाओ। तो निंगसी उनसे कहती है कि अब तो इतने सालों में भी नहीं बदली, और कहती है कि मैं यहाँ से कहीं नहीं जाऊँगी। तो सीचन की मॉम कहती है कि आखिर तुम चाहती क्या हो, क्या तुम अपने बेड लक से सीचन को मारना चाहती हो?
ये सुनकर निंगशी को बहुत ही बुरा लगता है और वह कहती है कि ठीक है, मैं यहाँ से चली जाती हूँ, लेकिन मैं तीनों बच्चों को अपने साथ लेकर जाऊँगी। तो सीचन की मॉम कहती है कि नहीं, तुम उन्हें लेकर नहीं जा सकती। तो निंगशी कहती है कि तो फिर आप भी मत सोचना कि मैं यहाँ से जाऊँगी। फिर निंगशी चेक लाकर वापस टेबल पर बैठ जाती है। तो कुन उससे पूछता है कि मॉम आपके हाथ में क्या है? तो निंगशी उसे चेक दे देती है और कहती है कि तुम्हारी ग्रैंड माँ ने ये गिफ्ट दिया है। सीचन भी ये देख लेता है कि उसकी मॉम ने निंगशी को चेक दिया है। फिर निंगशी अपने तीनों बच्चों से कहती है कि डैड को बर्थडे विश करो और उन्हें कहती है कि कल हम लोग कैंपिंग पे चलेंगे। नेक्स्ट डे सीचन की मॉम जयाई से बताती है कि मैंने उसे चेक दिया था लेकिन उसने नहीं लिया, वो यहाँ से जाने का नाम ही नहीं ले रही है। तो जाई कहती है कि पक्का उसे थोड़े पैसे नहीं चाहिए होंगे, उसे आप लोगों की पूरी प्रॉपर्टी चाहिए होगी, लेकिन आप फिक्र मत करो, मैं उसे यहाँ से भी निकलवा दूंगी और कंपनी से भी। ये सुनकर सीचन की माँ खुश हो जाती है और कहती है कि तुम जल्दी से मेरी डॉटर इन लॉ बन जाओ। इधर निंगशी तीनों बच्चों को कैंप पर लेकर गई होती है और तीनों बच्चे निंगशी से कहने लग जाते हैं कि हमें भूख लग रही है। तभी अचानक वहाँ पर सीचन आता है और उन लोगों को सरप्राइज़ देता है और पूछता है कि बच्चों आप लोगों को भूख लग रही है? तो तीनों ही कहते हैं कि हाँ डैड, हमें बहुत भूख लग रही है। तो सीचन पूछता है कि फिर बताओ कि वर्ल्ड का सबसे बेस्ट डैड कौन है? तो तीनों बच्चे चिल्लाकर कहते हैं कि आप। फिर वो उन लोगों से कहता है कि मैं खाना ले आया हूँ। फिर ये सभी खुश हो जाते हैं और खाना खाने लग जाते हैं। जिसके बाद सीचन और निंगशी मिलकर टेंट वगैरह लगाते हैं। फिर तीनों बच्चे उनसे कहते हैं कि हम लोग साथ में सोएंगे और वो लोग वहाँ से भाग जाते हैं और उन दोनों को साथ में अकेला छोड़ देते हैं। फिर निंगशी सीचन से दूर जाकर खड़ी हो जाती है। तभी सीचन उसके पास आकर खड़ा हो जाता है और उसे देखने लग जाता है। इधर तीनों बच्चों को भी नींद नहीं आ रही होती है तो वो टेंट से झाँक कर इन दोनों को देखने लग जाते हैं और कहते हैं कि मॉम डैड भी अभी सोए नहीं है तो चलो हम लोग गेम खेलते हैं। फिर वो लोग सभी साथ में मिलकर बहुत एंजॉय करते हैं और नेक्स्ट डे वो लोग वापस आ जाते हैं। नेक्स्ट सीन में सीचन कंपनी में होता है और वो देखता है कि वहाँ पर निंगशी नहीं है तो वो असिस्टेंट से पूछता है कि निंगशी कहाँ गई है। असिस्टेंट उसे बताती है कि गलत सैंपल आ गए थे इसलिए वो उन्हें चेक करने के लिए गई है। तभी यहाँ पर जयाई आ जाती है और वो सीचन से कहती है कि मेरी बहन कितनी केयरलेस है, पता नहीं वो कंपनी छोड़कर कहाँ चली जाती है, उसे तो कुछ कंपनी की परवाह ही नहीं है। सीचन कहता है कि ये कंपनी वैसे भी उसकी है तो उसकी मर्जी, वो जो चाहे वो करे, लेकिन तुम अपने आप को देखो, तुम इतने सालों से कंपनी में काम कर रही हो, लेकिन मुझे तो तुम्हारे काम में कोई भी इम्प्रूवमेंट नहीं दिख रहा है। अगर तुम ऐसे ही काम करती रही तो क्या तुम इस कंपनी में टिक पाओगी? सीचन जय को ये सब सुनाकर वहाँ से चले जाता है। नेक्स्ट सीन में निंगशी काम कर रही होती है, तभी सीचन उसके लिए दूध और ब्लैंकेट लेकर आता है और उसे जल्दी से आराम करने के लिए कहता है, लेकिन निंगशी वहीं पर काम करते करते सो जाती है। फिर सीचन उसे उठाकर बेड पर लेटाता है और उसके फॉरहेड पर किस करता है। और नेक्स्ट डे सीचन अपने ऑफिस में बैठकर सर्च कर रहा होता है कि लड़कियों को क्या गिफ्ट पसंद आते हैं और फिर वो असिस्टेंट से कहकर निंगशी के लिए केक भिजवाता है और फिर बाद में उससे पूछता है कि क्या निंगशी ने केक खाया था। वो उसे बताती है कि नहीं, मिस निंगशी ने केक नहीं खाया बल्कि उसे डस्टबिन में डाल दिया। ये सुनकर सीचन अपसेट हो जाता है। फिर वो अपने असिस्टेंट को ऑर्डर देता है कि तुम हर दिन निंगशी को केक डिलीवर कर दिया करो।
दूसरी तरफ निंगशी सोच रही होती है कि आखिर सीचन चाहता क्या है, वो मुझे रोज़ रोज़ केक क्यों भेज रहा है। नेक्स्ट सीन में सीचन अपनी मॉम से पूछता है कि निंगशी कहाँ पर है, तो उसकी मॉम बताती है कि निंगशी तीनों बच्चों को लेकर सिंगिंग कॉन्टेस्ट के लिए गई है। उसे तो हमारी फैमिली की इज्जत की कुछ पड़ी ही नहीं है, तुम जल्दी जाकर उसे और बच्चों को लेकर आओ। इधर हम देखते हैं कि यहाँ पर पेरेंट्स चिल्ड्रन कंपटीशन चल रहा होता है और निंगशी तीनों बच्चों की तैयारी करवा रही होती है कि उन लोगों को कैसे सिंगिंग करना है। तभी यहाँ पर सिचेन भी आ जाता है और पांचों मिलकर स्टेज पर सिंगिंग करते हैं और ये लोग ये कंपटीशन जीत भी जाते हैं और उन्हें गिफ्ट मिलता है। नेक्स्ट सीन में जय सिचन की मॉम से मिलने के लिए आती है। तभी उसकी मॉम मोबाइल में एक न्यूज़ देखती है कि कस्टमर को सिचन की कंपनी के कपड़ों की वजह से एलर्जी हो रही है और कुछ लोग हॉस्पिटलाइज हो गए हैं। सीचन की मॉम जय से पूछती है कि ये कंपनी में क्या चल रहा है, पर जय कहती है कि मुझे नहीं पता, जब से निंगशी कंपनी में काम करने आई है तब से कंपनी में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स हो ही रही हैं। सीचन की मॉम कहती है कि तुम निंगशी को कंपनी से निकालना चाहती थी तो इसमें कहीं तुम्हारा हाथ तो नहीं है। जय कहती है कि आप ऐसे कैसे सोच सकती है, आखिर मैं कंपनी की रेपुटेशन क्यों ख़राब करूँगी। इधर कंपनी में कुछ कस्टमर आकर हंगामा करने लग जाते हैं और वो निंगशी को चिल्ला रहे होते हैं क्योंकि उसने ही वो कपड़े डिज़ाइंस किए थे जिसकी वजह से सबको एलर्जी हो रही थी। सीचन जल्दी से आकर सभी को चुप कराता है और कहता है कि आप लोग प्लीज़ मुझे एक हफ्ते का टाइम दीजिए, मुझे इस मैटर को इन्वेस्टिगेट करना है और जिन लोगों को हमारी वजह से तकलीफ हुई है उन्हें हम कंपनसेशन ज़रूर भरेंगे। फिर सभी सीचन की बात मानकर वहाँ से चले जाते हैं और पीछे जाई खड़े होकर ये सब देख रही होती है। जिसके बाद मीटिंग में सभी बोर्ड मेंबर सीचन से कह रहे होते हैं कि हमें निंगशी को फायर कर देना चाहिए, तभी सारे कस्टमर का गुस्सा शांत हो पाएगा। लेकिन सीचन नहीं मानता, वो सबसे मना करता है और कहता है कि मुझे सिर्फ एक हफ्ते का टाइम दे दो, मैं इस प्रॉब्लम को कैसे भी करके सॉल्व करके रहूँगा। जिसके बाद सीचन अपने लैब में टेस्ट वगैरह करता है और उस ख़राब कपड़े की चेकिंग करने पर उसे पता चल जाता है कि किसी ने उसमें हेवी मेटल का केमिकल मिला दिया है, जिसकी वजह से सबको एलर्जी हो रही है। और हम देखते हैं कि सीचन के पास ग्रैंडपा की मेडिकल रिपोर्ट भी होती है और उसे ये भी पता होता है कि ग्रैंडपा को किसी ने पॉइजन दिया था जिसमें कि हेवी मेटल था। सीचन सोचता है कि मुझे पता करना ही होगा कि आखिर इस सब के पीछे है कौन। इधर निंगशी वही मिस्टीरियस पर्सन मिस्टर टी को मैसेज करती है और उससे पूछती है कि तुमने मुझे मेरे ग्रैंडपा की रिपोर्ट दिखाई थी ना, जिसमें कि ये पता चला था कि उनकी बॉडी में हैवी मेटल मिला है। पता है सेम केस अभी वापस हो गया है, मेरे डिज़ाइन किए हुए कपड़ों में किसी ने हैवी मेटल मिला दिया है। तो क्या तुम्हें भी लगता है कि इन दोनों केस के बीच में कुछ कनेक्शन है? क्या तुम्हें पता है कि मेरे ग्रैंडपा की मौत कैसे हुई? तो वो कहता है कि हाँ, तुम्हारे ग्रैंडपा को किसी ने पॉइजन दिया जिसमें हैवी मेटल था, जिससे कि उनके लीवर और किडनी ख़राब हो गई, जिसकी वजह से ही उनकी मौत हुई। निंगशी उसे कहती है कि मेरे आसपास जो कुछ भी होता है तुम्हें सब कुछ पता होता है, तो बताओ आखिर तुम हो कौन? मिस्टर टी उससे कहता है कि मैं एक गुनहगार हूँ और अपनी गलतियों का भरपाया कर रहा हूँ, लेकिन निंगशी को कुछ समझ नहीं आता कि आखिर वो है कौन। तभी यहाँ पर असिस्टेंट आती है और उसे बताती है कि हमारा क्लाइंट हमारे साथ कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट करना चाहता है। तो निंगशी कहती है कि ठीक है, मैं इसे खुद ही हैंडल करूँगी। फिर निंगशी उससे मिलने के लिए एक बार में जाती है, जहाँ पर वो कॉन्ट्रैक्ट दिखाकर उसे समझा रही होती है कि वो कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट ना करे, लेकिन वो तो कॉन्ट्रैक्ट देखने की बजाय बस उसे ड्रिंक पिलाने में लगा होता है। निंगशी उस कॉन्ट्रैक्ट के लिए थोड़ी सी ड्रिंक कर लेती है, लेकिन उसे पीने के बाद उसे चक्कर आने लगते हैं और वो बेहोश हो जाती है।
इधर सीचन निंगशी का लोकेशन ट्रैक करता है और उसे कुछ गड़बड़ लगती है और वो उसे ढूंढने के लिए निकल जाता है। और इधर वो आदमी वीडियो चालू करके निंगशी के साथ कुछ करने ही वाला था, तभी टाइम पर सीचन आ जाता है और उसे धकेल देता है और उससे कहता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी वाइफ को टच करने की। तो वो आदमी कहता है कि सॉरी, मुझे नहीं पता था कि ये आपकी वाइफ है, मुझे तो ये सब करने के लिए मिस जियाई ने कहा था। सीचन उससे कहता है कि मैंने पुलिस को कॉल कर दिया है और अब तुम्हें पुलिस ही देखेगी। फिर सीचन निंगशी को उठाकर घर ले आता है और उसे उसके रूम में लाकर कहता है कि अब तुम रेस्ट करो। तभी निंगशी सीचन का हाथ पकड़कर रोक लेती है और कहती है कि मत जाओ, और फिर अचानक से उसे किस कर लेती है। सीचन तो बहुत ही शॉक्ड होता है और फिर वो भी उसे किस करने लगता है और दोनों साथ नाइट स्पेंड करते हैं। सुबह जब निंगशी उठती है तो वो देखती है कि सीचन ने उसे हग करके रखा है। तभी सीचन भी उठ जाता है और उससे कहता है कि अगली बार से ऐसी केयरलेस हरकत मत करना। फिर निंगशी जाने लगती है तो सीचन उसे रोकता है और कहता है कि अभी मत जाओ, अभी और सो जाओ। जिसके बाद दोनों ब्रेकफास्ट करने के लिए नीचे आते हैं तो सीचन उसे हनी कह रहा होता है। वो कहती है कि कौन है तुम्हारी हनी? तो वो कहता है कि क्या तुम भूल गई कि कल रात हमारे बीच क्या हुआ था, तुम्हें मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी पड़ेगी। जिस पर निंगशी कहती है कि आखिर मैं तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्यों लूँगी, वैसे भी हम लोग हस्बैंड वाइफ हैं। ये सुनकर सीचन बहुत खुश हो जाता है, लेकिन सीचन की मॉम इन दोनों को ऐसे बातें करते हुए देखकर गुस्सा हो रही होती है। नेक्स्ट सीन में सीचन और निंगशी फैक्ट्री आते हैं सबूत ढूंढने के लिए, लेकिन जियाई उन्हें देख लेती है और उनके आने से पहले ही लिन के साथ मिलकर सारे सबूत छुपा देती है और यहाँ से भाग जाती है। और जब सीचन और निंगशी आते हैं तो उन्हें कोई भी सबूत नहीं मिलता, लेकिन तभी उन लोगों को दो आदमी दिख जाते हैं जो कि सारे कपड़े जला रहे होते हैं और सीचन जैसे ही उन्हें चिल्लाता है तो वो लोग वहाँ से भाग जाते हैं और सीचन जल्दी से पुलिस को कॉल करके वहाँ पर बुलाता है। और नेक्स्ट डे सीचन और निंगशी ये प्रूव कर देते हैं कि इस सब में उनकी कोई गलती नहीं थी। और ये न्यूज़ देखने के बाद जियाई को तो बहुत ही गुस्सा आ रहा होता है। जिसके बाद सीचन और निंगशी उन सारे पेशेंट से मिलने के लिए जाते हैं जिन्हें कपड़े पहनने की वजह से एलर्जी हो गई थी। सीचन उन लोगों के हॉस्पिटल की फ़ीस भरता है और उन लोगों को सॉरी भी कहता है। नेक्स्ट सीन में निंगशी काम कर रही होती है और सीचन उसके लिए खाना लाता है और उसे कहता है कि पहले खा लो फिर काम करना। जिसके बाद वो दोनों के लिए ड्रिंक निकाल रहा होता है और निंगशी उसे देखे जा रही थी। फिर वो सीचन से कहती है कि मैंने सुना है कि बोर्ड मेंबर मुझे निकालना चाहते थे, लेकिन तुमने उनकी बात नहीं सुनी, ऐसा क्यों? क्या तुम्हें मुझ पर शक नहीं हुआ कि कंपनी की प्रॉब्लम के पीछे मेरा ही हाथ होगा? सीचन कहता है कि मैं तुम्हें बहुत अच्छे से जानता हूँ और मुझे पता है कि तुम ऐसा कभी नहीं कर सकती। तो निंगशी उसे उस पर भरोसा करने के लिए थैंक यू कहती है, जिसके बाद सीचन उसे एक नेकलेस पहनाता है और उसे कहता है कि चलो हम फिर से साथ हो जाते हैं, लेकिन निंगशी इस बात का कोई भी जवाब नहीं देती। जिसके बाद सीचन और निंगशी ऑफिस में काफ़ी मेहनत से काम करते हैं और फाइनली निंगशी की डिज़ाइन की हुई ड्रेस रेडी हो जाती है और दोनों उस ड्रेस को देखने के लिए जाते हैं और सीचन निंगशी से कहता है कि तुम्हें ये ड्रेस ट्राई करना चाहिए। और फिर सीचन इमेजिन करने लग जाता है कि निंगशी वो ड्रेस पहनकर आ गई है और दोनों साथ में डांस कर रहे हैं और ये सोचकर वो स्माइल करने लग जाता है। तभी निंगशी उसे आवाज़ देती है और कहती है कि बताओ ड्रेस कैसी लग रही है। तो सीचन कहता है कि तुम इस ड्रेस में बहुत ही प्यारी लग रही हो। जिसके बाद सीचन और निंगशी बातें करते हुए बाहर आ जाते हैं और ऊपर जियाई खड़े होकर उनकी बातें सुन रही होती है। निंगशी सीचन से कह रही होती है कि मैं अब्रोड से वापस इसीलिए आई हूँ कि ताकि मैं पता कर सकूँ कि मेरे ग्रैंडपा की डेथ कैसे हुई।
सीचन कहता है कि तुम टेंशन मत लो, जो सच है वो बाहर आकर ही रहेगा। फिर घर आकर सीचन सब लोगों को जियाई की उस बंदे के साथ रिकॉर्डिंग सुनाता है जिसमें जियाई उस बंदे को निंगशी को बेच रही होती है। ये सब सुनकर तो सीचन की मॉम बहुत शॉक्ड होती है और वो जियाई को चिल्लाने लग जाती है कि तुम ऐसे कैसे कर सकती हो, मैं तो हमेशा तुम्हें अच्छी लड़की समझती थी, लेकिन तुम तो ऐसी निकली। देखो अब कान खोल कर सुन लो, सीचन तुम्हें बिल्कुल पसंद नहीं करता, इसलिए तुम उसे भूल जाओ। और ये बोलकर उसकी मॉम वहाँ से चली जाती है। जियाई सीचन से माफ़ी मांगने लगती है तो सीचन उससे कहता है कि जो कंपनी में एलर्जी वाला केस था उसके पीछे भी तुम ही थी ना। तो वो कुछ नहीं कहती। तो सीचन और निंगशी फिर वहाँ से उठकर चले जाते हैं। फिर जियाई वहाँ से जा रही होती है तो वो देखती है कि गार्ड से क्लीनर को चिल्ला रहे होते हैं कि यहाँ पर आने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये मिस्टर सीचन का प्राइवेट रूम है। ये सुनकर जियाई समझ जाती है कि इस रूम में कुछ तो सीक्रेट है और वो चुपके से उस रूम में पहुँच जाती है, जहाँ पर वो देखती है कि यहाँ पर बहुत सारा लैब का सामान रखा हुआ है और वहाँ पर वो दो फाइल्स रखी हुई भी देखती है जिसमें कि ग्रैंडपा की रिपोर्ट थी। ये देखकर वो समझ जाती है कि सीचन ग्रैंडपा के मर्डर केस को इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं। तभी जियाई को उस फाइल में अपनी फ़ोटो दिख जाती है तो वो उस फोटो को निकाल कर छुपा लेती है। ये सब देखकर जियाई को बहुत गुस्सा आता है और कहती है कि मैं तुम्हें कितना प्यार करती हूँ और तुम मेरे पीठ पीछे मेरे इन्वेस्टिगेशन कर रहे हो। जिसके बाद वो अपनी लिपस्टिक निकालती है और ग्रैंडपा की फ़ोटो पर क्रॉस मार्क लगा देती है। इधर सीचन की मॉम खाना बना रही होती है तो निंगशी आकर कहती है कि मॉम मैं कर देती हूँ। तो उसकी मॉम कहती है कि तुम रहने दो, वैसे भी तुम्हें ऑफिस से कम छुट्टी मिलती है तो क्यों ना तुम आज रेस्ट करो और बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करो। तो निंगशी कहती है कि बच्चों के साथ सीचन खेल रहा है तो क्यों ना मैं आपकी हेल्प ही कर दूँ। फिर सीचन की मॉम निंगशी से पुरानी सारी बातों के लिए सॉरी कहती है और कहती है कि अब तुम मुझे और सीचन को माफ़ कर दो। तो निंगशी कहती है कि मैं सब कुछ भूल चुकी हूँ, वो सब पुरानी बातें हैं। जिसके बाद सीचन और निंगशी बच्चों के साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करते हैं। नेक्स्ट डे सीचन कंपनी चला जाता है और निंगशी बच्चों के साथ घर पर ही रहती है। तभी उसे एक अननोन नंबर से मैसेज आता है कि अगर तुम सच जानना चाहती हो तो अपने घर के बैकयार्ड वाले रूम पे आओ। तो निंगशी उस रूम में पहुंच जाती है जो कि सीचन का प्राइवेट रूम था और उसे वहाँ पर वो फाइल दिख जाती है जिसमें ग्रैंडपा की वही रिपोर्ट थी जिससे मिस्टर टी ने सेंड किया था। और फिर निंगशी समझ जाती है कि मिस्टर टी और कोई नहीं बल्कि सीचन है। लेकिन जब वो ग्रैंडपा की फ़ोटो पर क्रॉस मार्क देखती है तो वो ये सोचने लग जाती है कि कहीं ग्रैंडपा को सीचन ने तो नहीं मारा। तभी वो याद करने लगती है कि सीचन की नज़र हमेशा ही उसके ग्रैंडपा की टेक्निक पर थी और उस दिन जब गुंडे ग्रैंडपा की रिपोर्ट लेकर भाग रहे थे तभी वहाँ पर सीचन आ गया था। तभी सीचन निंगशी को कॉल कर रहा होता है लेकिन वो उसका कॉल अटेंड नहीं करती। नेक्स्ट डे मीटिंग चल रही होती है जहाँ पर बोर्ड मेंबर निंगशी से सवाल पूछ रहे होते हैं, लेकिन निंगशी तो अपने ही ख्यालों में खोई होती है। फिर सीचन निंगशी को अपसेट देखकर खुद सारे सवालों के जवाब देने लग जाता है। इधर लिन जियाई को बताता है कि निंगशी अब तक किसी मिस्टर टी से बातें करते हुए आ रही थी और उसी इंसान ने निंगशी की अब तक बहुत ज़्यादा हेल्प की थी। और जब मैंने उस पर्सन का आईपी एड्रेस चेक किया तो वो कोई और नहीं बल्कि सीचेन का घर है, यानी कि सीचेन ही मिस्टर टी है जो इतने टाइम से निंगशी को हेल्प करते आ रहा है। और जब हमने इंग्लैंड में निंगशी को मारने की कोशिश की थी तब भी वही उसे प्रोटेक्ट कर रहा था और वो बच गई थी। और मेरे ख्याल से ये सब सीचेन का ही प्लान है और उसने जानबूझकर निंगशी को यहाँ पर बुलाया है। ये सब जानकर जय को बहुत गुस्सा आता है और वो कहती है कि अगर सीचन मेरा नहीं हो सकता तो उसे मैं तुम्हारा भी नहीं होने दूंगी।
इधर निंगशी सोच में पड़ी होती है कि क्या सीचेन ने ही उसके ग्रैंडपा को मारा है, लेकिन सीचेन को तो कुछ समझ नहीं आ रहा होता है कि आखिर निंगशी को क्या हो गया है। घर पर भी वो ऐसे अपसेट बैठी होती है तो, ती, तो तीनों बच्चे सीचेन से कहते हैं कि हमें पता लग गया है कि आप लोगों के बीच में कुछ तो झगड़ा हुआ है। डैड आपको मॉम को मनाना चाहिए और हम लोग आपकी हेल्प करेंगे। फिर तीनों बच्चे सीचेन की हेल्प करने के लिए सारे घर को डेकोरेट कर देते हैं। फिर वो लोग निंगसी को यहाँ पर लेकर आते हैं और सीचेन उसे रिंग दिखाते हुए प्रपोज करते हैं और कहता है कि हम लोग फिर से साथ हो जाते हैं। ये सुनकर निंगसी तो बिल्कुल भी खुश नहीं होती और वो जल्दी से उससे रिंग लेती है और बच्चों को कहती है कि चलो सोने। सुबह होते ही निंगसी उसे रिंग वापस देती है और कहती है कि छः साल पहले तो तुम्हें मुझ पर बिल्कुल भी यकीन नहीं था, जब मुझे घर से निकाला गया था तब तुम मेरे साथ खड़े नहीं थे और तुम्हारी वजह से ही छः साल तक मैंने सफ़र किया है और अब तुम मुझसे फिर से मजाक कर रहे हो कि तुम मुझसे प्यार करते हो और मेरे साथ होना चाहते हो। और वो सीचन को कुछ भी नहीं कहने देती और वहाँ से चली जाती है। फ्लैशबैक में हम देखते हैं कि जब सीचन की मॉम ने निंगशी को घर से निकाल दिया था तो वो उसे ढूंढने के लिए बाहर आया था, लेकिन वो उसे नहीं मिली थी। और जब वो अब्रोड चली गई थी तो वो उसके बारे में हर डिटेल पता करता था कि वो कहाँ पर रहती है और कब कहाँ जाती है। और वो अपने ट्विन बेबी की न्यूज़ सुनकर भी बहुत ही ज़्यादा खुश हुआ था। लेकिन अब निंगशी की इतनी बातें सुनाने के बाद सीचन बहुत ही सैड हो जाता है और ड्रिंक करने लगता है। फिर वो निंगशी को कॉल करता है और कहता है कि बताओ मैंने क्या गलत किया। निंगशी उसकी आवाज़ सुनकर समझ आती है कि वो ठीक नहीं है और वो जल्दी से उसे लेने के लिए निकल जाती है और उसके पास आकर उसे कहती है कि आखिर तुम बच्चों जैसी हरकतें क्यों कर रहे हो, चलो घर चलो, सभी तुम्हारा वेट कर रहे हैं। लेकिन सीचन नहीं मान रहा होता है तो वो कहती है कि ठीक है तुम यही बैठो, मैं जा रही हूँ। ये बोलकर वो जाने लगती है। तो सीचन पीछे से उसे बताता है कि वो अब्रोड में किस बिल्डिंग में रहती थी और कहता है कि दो साल पहले तुम्हारी जॉब जाने वाली थी और उसे बहुत सी बातें बताता है। और निंगशी को भी याद आता है कि उसने उसके लॉकर में बच्चों की फ़ोटोज़ देखी थी। सीचन उससे कहता है कि मैं तुमसे अब्रोड में मिलने आने वाला था, लेकिन ग्रैंडपा के केस की वजह से मैं नहीं आ पा रहा था, इसलिए मैं तुम्हारी हर डिटेल को पता करके रखता था और अब तक मैं तुम्हें साइलेंटली प्रोटेक्ट कर रहा था। निंगशी उससे पूछती है कि क्या ग्रैंडपा के मर्डर के पीछे तुम्हारा हाथ है? तो सीचन कहते हैं कि तुम्हारे ग्रैंडपा मुझे अपने रियल ग्रैंडसन की तरह मानते थे, तो आखिर मैं उन्हें क्यों मारूंगा? तुम चाहो तो मैं इस बात की कसम खा सकता हूँ। फिर निंगशी को उसकी बातों पर भरोसा हो जाता है और वह कहती है कि चलो अब घर चलते हैं। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि जय की वजह से कंपनी में एक और बड़ी प्रॉब्लम आ जाती है, जिसकी वजह से सीचेन को अपनी चेयरमैन की पोजीशन को छोड़ना पड़ता है। और इधर जय लिन से कहती है कि तुम कैसे भी करके कंपनी के शेयर होल्डर से बात करो और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर खरीद लो। फिर कुछ दिनों बाद कंपनी में मीटिंग होती है शेयर होल्डर्स की, जिसमें जय भी आ जाती है और बताती है कि सबसे ज़्यादा शेयर मेरे पास है, तो अब मैं इस कंपनी की चेयरमैन बन गई हूँ। तभी यहाँ पर सीचन आता है और वो सबसे कहता है कि इस कंपनी का अभी भी चेयरमैन मैं ही हूँ और उन सभी को डॉक्यूमेंट पढ़ने के लिए देता है। एक्चुअल में निंगशी के ग्रैंडपा का कंपनी में सबसे ज़्यादा शेयर था और उन्होंने वो सारे शेयर निंगशी के नाम किए थे। अब जय समझ जाती है कि उसका पूरा प्लान ख़राब हो गया है, तो वो फिर सीचन से माफ़ी मांगने लग जाती है। तो सीचन उससे कहता है कि देखो मैं तुम्हें दो ऑप्शन दे रहा हूँ, या तो तुम यहाँ पर रुककर पुलिस का वेट करो या तो फिर यहाँ से खुद ही चली जाओ। तो जय लिन के साथ वहाँ से चली जाती है। लिन उससे कहता है कि चलो हम लोग यहाँ से अब्रोड भाग जाते हैं। तो जय कहती है कि नहीं, इससे पहले हमें एक काम और करना होगा। जिसके बाद सीचन और निंगशी तीनों बच्चों को बाहर लेकर आए होते हैं।
तीनों बच्चे खेलने में लग जाते हैं और सीचन और निंगशी आपस में बात करने लगते हैं। और यहाँ पर जियाई और लिन तीनों बच्चों पर नज़र रखे हुए होते हैं और मौका देखते ही लिन कुन को उठा लेता है और जय के साथ वहाँ से भाग जाता है। फिर बाकी दोनों बच्चे कुन को ढूंढने लग जाते हैं और फिर वो सीचन और निंगशी को भी इस बारे में बताते हैं और सभी मिलकर कुन को ढूंढने लगते हैं। तभी निंगशी को जय का कॉल आता है और उसे कहती है कि तुम्हारा बेटा कुन मेरे पास है, अगर तुम उसे बचाना चाहती हो तो जल्दी से दस मिलियन लेकर आओ, तभी मैं उसे छोड़ूंगी। और हाँ, अकेले आना और पुलिस को कॉल करने का तो सोचना भी मत। निंगशी उसे कहती है कि ठीक है, मैं अभी आ रही हूँ और वो सीचन को मैसेज कर देती है कि मैं कुन को बचाने जा रही हूँ, तुम फिक्र मत करना और बच्चों को लेकर घर चले जाना। मैसेज पढ़कर वो बहुत परेशान हो जाता है और वो समझ आता है कि ज़रूर जय ने ही उसे बुलाया होगा। इधर निंगशी पैसे लेकर पहुंच जाती है और जय से कहती है कि अब मेरे बच्चे को छोड़ दो। जय सारे पैसे ले लेती है और फिर उससे कहती है कि पहले तुम मुझसे भीख मांगो तभी मैं उसे छोड़ूंगी। निंगशी कहती है कि ठीक है, मैं तुमसे भीख मांगती हूँ, अब उसे छोड़ दो। लेकिन जय फिर भी नहीं मानती। फिर निंगशी जय से पूछती है कि क्या ग्रैंडपा को तुमने मारा था? तो जय मान जाती है और कहती है कि हाँ, मैंने ही मारा था। एक्चुअल में ग्रैंडपा सारे शेयर निंगशी के नाम कर रहे थे और जय ये जान गई थी, लेकिन ग्रैंडपा सारे शेयर निंगशी के नाम इसीलिए कर रहे थे क्योंकि वो जान गए थे कि जय उन्हें पॉइजन दे रही है ताकि वो जल्दी मर जाए और सारे शेयर उसे मिल जाए। जय स्टार्टिंग से ही निंगशी से बहुत नफरत करती है कि उसे सीजन भी मिल गया और ग्रैंडपा के शेयर्स भी, इसीलिए उसने सीजन की बर्थडे पार्टी में ग्रैंडपा को धक्का देके मार दिया था। प्रेजेंट में जय उनके पास डंडा लेकर जाती है और वो निंगशी से कहती है कि मैं चाहती हूँ कि अब तुम भी मर जाओ। फिर वो निंगशी को धमकी देती है कि तुम पानी में कूद जाओ वरना मैं तुम्हारे बच्चे को मार दूंगी। निंगशी मान जाती है और कहती है कि मैं कूद रही हूँ लेकिन तुम मेरे बच्चे को कुछ मत करना। और फिर निंगशी अपने और सीचन के बारे में सब कुछ सोचने लगती है और फिर वो कूदने जा रही होती है। तभी यहाँ पर टाइम पर सीचन पहुँच जाता है और सभी गुंडों से फाइट करने लगता है और फिर यहाँ पर पुलिस भी आ जाती है और जय और लिन को अरेस्ट कर लेता है। फिर सीचन निंगशी को फिर से मनाता है और वो मान जाती है। फिर उन दोनों की शादी होती है और पांचों साथ में फ़ोटोज़ खिंचवा रहे होते हैं और यहीं पर इस ड्रामा की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। अगर ड्रामा अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। Thanks for watching.